नमस्कार फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर तहे दिल से स्वागत है। देख रहे हैं ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी हलवा, जिसे हमने ना तो गाजर को काटा है ना ही घिसा है, एकदम साबुत गाजर लिया है, फ्रेश एकदम देखिए रेड, इसके दोनों हिस्से हमने कट किए हैं और फटाफट इसे छः से सात मिनट में हम प्रेशर कुकर में बना लेंगे। इसके लिए एक चम्मच बड़े चम्मच घी हमने डाला है और उसके बाद इस गाजर को हम 600 से 700 ग्राम गाजर है हमारी। अगर आपको लगे कि गाजर आपके प्रेशर कुकर में नहीं आ रही, क्योंकि ये दो लीटर वाला प्रेशर कुकर है, तो आप थोड़े से गाजर को अपने तोड़ सकते हैं। तोड़कर उसके बाद बहुत ज़्यादा छोटे टुकड़े मत कीजिएगा, दो टुकड़े करते हुए अपने गाजर को इसके अंदर डाल दीजिए और गाजर को हमें अच्छे से भून लेना है। अभी तो फ्लेम को हमें लो या मीडियम रखते हुए दो मिनट भून लेना है। उसके बाद फिर हम इसमें दूध डालेंगे। अगर आप मीडियम फ्लेम रखें तो दो मिनट, अगर लो रख रहे हैं तो तीन मिनट भून कर इसमें 200 ml करीब दूध डाल दीजिए और उसके बाद प्रेशर कुकर में आप सीटी लगाइए। इसे जब हम भूनते हैं तो अपनी गाजर का स्वाद भी बहुत अच्छा आता है और इसका कलर देखिए एकदम रेड हो जाता है। और फ्रेश गाजर रहती है तो मिठास भी इसमें ज़्यादा रहती है। अगर आप शुगर पेशेंट हैं तो चाहें तो घी की मात्रा कम कर दीजिए और शुगर आप अवॉइड कर सकते हैं। और इस तरह से हम इसमें शुगर डालेंगे, पर शुगर मैं ब्राउन शुगर का यूज़ करूँगी, बिना ही चीनी के ही हम बनाएंगे इसे। दो से तीन वैसल लगा देंगे। उसके बाद वैसल को ओपन करने के बाद हम इसे अच्छे से अपनी कड़छी से या लकड़ी के चम्मच रहे भारी तो वो ज़्यादा अच्छा होता है, उससे थोड़ा थोड़ा प्रेस कर देंगे। बहुत ज़्यादा अभी प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। अब हमने जो बचे हुए दूध थे हमारे 400 सौ एम एल उसे भी डाल दिया और डालने के बाद फटाफट इसे हम हाई फ्लेम में चला लेंगे ताकि हमारा दूध जो है अच्छे से खोया बन जाए और इसे फटाफट चलाते हुए भूनते चले जाएंगे। बहुत ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता, ना समय लगती है। देखिए एकदम मैशी नहीं, बहुत ही दानेदार हलवा बना है। इसमें हमने ब्राउन शुगर वन एट्थ कप डाला है, यानी दो चम्मच। और आप अगर शुगर पेशेंट हैं तो इसमें अवॉइड भी कर सकते हैं, फिर भी आपका हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा। हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, चॉप्ड ड्राई फ्रूट्स। पहले हम थोड़ा सा इसके अंदर खोया क्रश करके डाल रहे हैं और चार से पाँच इलायची जो हो गई हमारी उसके दाने डालेंगे। इलायची के दाने डालते हैं तो इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हम खोए को अपने मिक्स करेंगे देख रहे हैं ना, मुंह में पानी आ रहा है, कितना रसीला हलवा बनकर तैयार हुआ है। हमने इसके दाने इलायची के डाले हैं, आप चाहें तो कुटी हुई पीसी इलायची डाल सकते हैं, पर इलायची के दाने डालने से ये होता है कि जो इल-, इलायची के दाने हैं जब मुंह में पड़ते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है, बड़ा ही स्वाद और हमारे गाजर के बढ़ जाते हैं। गाजर के हलवे को तैयार करने के बाद आप चाहें तो इस गर्मा गर्म हलवे में एक चम्मच घी डाल दें। अगर आप शुगर पेशेंट हैं तो अवॉइड करिएगा, सिर्फ ड्राई फ्रूट्स थोड़े से ले लीजिए, सजा लीजिए। मैंने तो थोड़ा सा इसके ऊपर इसके टेस्ट को और बढ़ाने के लिए मैंने घी डाला है और इसके ऊपर से हम थोड़ा सा घर का बना खोया कद्दूकस करेंगे। आ रहा है ना देखकर मुंह में पानी।